हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इलाहाबाद विश्वविद्यालय और उसके कंस्टिट्यूएंट जितने कॉलेज हैं उसके फर्स्ट ईयर के क्लास के बारे में। काफ़ी ज़्यादा बच्चों की इंक्वायरी आ रही थी और जो बच्चे जुड़े हैं हम लोगों से वो पूछ रहे थे कि भैया ये बताइए कि जो बीकॉम में, बीए में, बीएससी में जितने भी यूजी के कोर्स हैं, अंडर ग्रेजुएट के कोर्स हैं, उसमें जो एडमिशन हुआ है सत्र 2021 और 22 में, मतलब कि सेशन 2021 और 22 में काफ़ी सारे कोर्स में अभी भी एडमिशन चल रहा था कुछ दिन पहले भी, जैसे पीएच कैटेगरी और एससी एसटी कैटेगरी की बहुत सारे कोर्सेज में अभी भी एडमिशन चल रहा था, जैसे कि चौधरी महादेव प्रसाद कॉलेज में, इलाहाबाद डिग्री कॉलेज में, आईएसडीसी कॉलेज में, जगत तारण गर्ल्स कॉलेज में, जितने भी इसके कॉन्स्टिट्यूएंट कॉलेज हैं यहाँ पे आप सभी लोग देख भी पा रहे होंगे, इलाहाबाद डिग्री कॉलेज, आर्य कन्या डिग्री कॉलेज और जितने भी कॉलेज यहाँ पे आपको सभी को दिख रहे हैं। तो देखिए बहुत सारे कॉलेज ऐसे हैं जिसमें फर्स्ट ईयर की क्लासेस स्टार्ट हो गई है। अगर उस कॉलेज से आप होंगे तो आपको पता होगा आपकी क्लासेस चल रही होगी, मैसेज या मेल जो भी मिला भी होगा, ठीक है। मैक्सिमम क्लासेस ऐसी हैं मैक्सिमम कॉलेज में जहां अभी स्टार्ट नहीं हुई है। जैसे मैं बात करूं सीएमपी की, वहां कोई भी क्लासेस फर्स्ट ईयर की स्टार्ट नहीं हुई है जो नए सेशन में है। सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर की क्लास चल रही है। कहाँ चलती है, कैसे चलती है, कब चलती है, सारी चीज़ों पे बात करूंगा, इस वीडियो में बने रहिएगा। देखिए अगर आप सीएमपी डिग्री कॉलेज से हैं तो आपकी जो क्लासेस चलने वाली है वो तब चलेगी जब आपके कॉलेज में एडमिशन की प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी। अब वो पाँच दिन में हो जाए, दस दिन में हो जाए, दो दिन में हो जाए, वो डिपेंड करता है कॉलेज एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर। कॉलेज प्रशासन जो है उसके जो भी अधिकारी हैं, जो भी टीचर प्रोफेसर है, सीट है, एडमिशन बहुत जल्द अंतिम प्रक्रिया पे ही है, कुछ कुछ सीटें बची हुई हैं कुछ कुछ कोर्सेज में। तो जब वहाँ पे एडमिशन प्रक्रिया कंप्लीट हो जाएगी तो आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी। वो एक हफ्ते में हो सकती है, दो तीन दिन में हो सकती है, दस पंद्रह दिन भी लग सकता है, इससे ज़्यादा नहीं लगेगा। तो आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी। अभी जो मुझे लगता है कि जिस तरीके का सिचुएशन है, यूनिवर्सिटी आपको और ख़ास करके फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट को ऑफलाइन क्लास के लिए कॉलेज या यूनिवर्सिटी नहीं खुलने वाला है। तो इतना मान के चलिए कि आपकी जो क्लासेस होगी वो ऑनलाइन ही होगी। ऑनलाइन होगी, कैसे होगी? ऑनलाइन जो क्लास चलेगी सीएमपी कॉलेज की वो चलेगी C M P college dot A C dot in website पे, उस पर सीएमपी लाइव पोर्टल है। मैं यहाँ पे ओपन भी किया हूँ। देखिए जब आप C M P college dot A C dot in पे आएंगे तो कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस मिलेगा। ये नोटिस है, यहाँ पे देखिए एडमिशन के लिए बहुत सारी कट ऑफ यहाँ पे जारी हुई है, उनतीस जनवरी का और बाकी और भी डेट में आए हैं बहुत सारी चीज़ें। तो ये कुछ यहाँ पे नोटिफिकेशन बार है, इसको आपको यहाँ से कट कर देना है।
और आपको कोई भी न्यूज़ अपने कॉलेज से रिलेटेड लेना है तो देखिए ये जो सेक्शन है लेटेस्ट न्यूज़, यहाँ पे आपको दिखने लगेगा। और जब आप वेबसाइट को ओपन करेंगे, क्लास स्टार्ट हो गई रहेगी तो खुद लिख देगा कि B A B com B S C first year classes is started from this date, student can log in from their enrolment I D या U G A T P G A T number. ये सारी नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे दिखने लगेगा। क्लासेस कैसे करनी है, क्लासेस करनी है आपको सी एम पी लाइव यहाँ पे दिख रहा है। मेरे कर्सर को देखिएगा, मेरे कंप्यूटर स्क्रीन में जो माउस का पॉइंटर चल रहा है इस पे ध्यान दीजिएगा और आपको क्लिक करना है सी एम पी लाइव पे। सी एम पी लाइव पे जब आप क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ इस तरीके का आपको इंटरफेस यहाँ पे मिलेगा। इसको कट कर देना है। ये एक टीचर लॉगिन है जहाँ पे आपके टीचर, रेस्पेक्टेड जो टीचर होंगे, फैकल्टी मेंबर होंगे, वो लॉगिन करेंगे। आपको यहाँ पे क्लिक करना है स्टूडेंट लॉगिन में। स्टूडेंट लॉगिन में मेरी पहले से यहाँ पे आईडी पड़ी हुई है, मैं इसको करता हूँ रिमूव। ठीक, तो ये यहाँ पर एंटर योर लॉगिन आईडी दिख रहा है और ये पासवर्ड सेक्शन है। यहाँ पे आपको अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना है। देखिए इंस्ट्रक्शन पढ़िए। ड्यूरिंग फर्स्ट टाइम लॉगिन, पहली बार लॉगिन करते समय स्टूडेंट मस्ट यूज देयर, आपको जब पहली बार लॉगिन करेंगे तो आपको क्या यूज करना है, अपना इनरोलमेंट नंबर यूज करना है या यूजीएटी नंबर यूज करना है या पीजीएटी नंबर यूज करना है। उसी को लॉगिन आईडी डालना है, उसी को पासवर्ड डालना है। मतलब अगर आपका यूजीएटी नंबर मान लीजिए one two three four five six seven eight nine है तो वही आईडी होगा, वही पासवर्ड होगा। एक बार जब आप लॉगिन कर जाएंगे, after login student must change their password and keep it safe for the future login. आप क्या करेंगे, जब लॉगिन हो जाएंगे तो आपको दोबारा पासवर्ड चेंज करने के लिए ऑप्शन आएगा, वहां से आप अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं और सेव कर सकते हैं। Student should update their correct email ID and mobile number in profile. आपके प्रोफाइल में आपको ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पूछा जाएगा। जो भी आपका सही ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर होगा वो यहाँ पे डाल के सेव कर दीजिएगा। Student should attend their class as per their time table. जब आप लाइव क्लासेस में यहाँ से लॉगिन आईडी करके चले जाएंगे तो बगल में आपका लाइव क्लास से एक बटन होगा, वहां पे आप क्लिक करेंगे तो आपके क्लासेस के सारे शेड्यूल दिख जाए। अगर मेरा ये खुलता है तो मैं कोशिश करता हूँ दिखाने के लिए। देखिए इस तरीके का आपको डैशबोर्ड दिखने लगेगा जब आप लॉगिन हो जाएंगे तो। और यहाँ पे आपको क्लिक करना है टुडे क्लास जो है, टुडे क्लास पे क्लिक करेंगे तो भी आप देख सकते हैं, यहाँ तो क्लासेस से जाइए, देखिए क्लासेस है, क्लासेस में जाएंगे, ये एक एडवर्टीजमेंट है, इसको क्लोज कर देना है। और देखिए इस तरीके से आपको क्लासेस दिखने लगेंगी। जैसे अभी यहाँ पे दिख रहा है marketing, income tax, Anjani Kumar जो टीचर है उनका नाम है, सब्जेक्ट है, टाइटल है, और ये जब स्टार्ट होगा देखिए मंडे दिखा रहा है आपको, ध्यान से देखिए देखिए क्लास कब कब चलनी चलनी है, नौ बजे चलेगी मंडे के दिन, ट्यूसडे के दिन नौ बजे, वेडनेसडे के दिन नौ बजे। तो आप एक मिनट या दो मिनट बाद आप जब आएंगे, ऐसा ज़रूरी नहीं कि नौ बजे टाइम दिया है तो नौ ही बजे क्लास चलने लगेगी। टीचर को भी ज्वाइन होने में, लॉगिन करने में दो चार पाँच मिनट समय लगता है, नेटवर्क इशू हो सकता है। तो आप दो चार पाँच मिनट ज्वाइन करेंगे, कितने ड्यूरेशन की क्लास होगी बगल में दिखा रहा है, कैसे क्लास को ज्वाइन करना है। अटेंड क्लास पे क्लिक कर देंगे जब आप टाइम मतलब हुआ रहेगा आपका, तो अटेंड क्लास करेंगे तो यहाँ पे पूछेगा कि क्या आप श्योर हैं, श्योर हैं ज्वाइन करने के लिए लाइव क्लास, ओके कर देंगे। तो देखिए अभी क्लास तो चल नहीं रही है, तो ये लिख रहा है कि तीन रीजन हो सकते हैं इसलिए आपका क्लास नहीं स्टार्ट हो रहा है। क्या तीन रीजन हो सकते हैं? पहला रीजन ये हो सकता है कि अभी क्लास स्टार्ट नहीं की गई है आपके टीचर के द्वारा, या तो क्लास समाप्त हो गई है, या तो आप एक्सेस करना चाहते हैं यूआरएल डायरेक्टली, मतलब कि आप यूजर नहीं हैं, किसी ने आपको लिंक शेयर कर दिया है ऊपर से, डेटाबेस में आपका नाम आईडी पासवर्ड नहीं है और आप लॉगिन करना चाहते हैं। ये तीन कारण हो सकते हैं, ठीक है। तो अब एक और आप सभी का डाउट होगा, देखिए नया नया एडमिशन हुआ है तो आपका डिटेल CMP लाइव पोर्टल के डेटाबेस में जब तक ऐड नहीं होगा तब तक आप लॉगिन नहीं कर पाएंगे। तो जो वहाँ पे भी फैकल्टी मेंबर हैं जो इस वेबसाइट को देखते हैं, चलाते हैं, उनको भी अभी वर्कलोड बढ़ गया होगा क्योंकि नए नए बच्चे आए हैं और उनको हर बच्चे को ऐड करना है, चाहे बीए के हों, बीकॉम के हों, बीएससी के हों। तो थोड़ा सा आप सभी लोग पेशेंस रख लीजिए। अगर आपके पास बुक है बुक से पढ़िए, कहीं आप कोचिंग करते हैं तो भी पढ़ सकते हैं, वैसे तो कोचिंग की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन फिर भी अगर कोई करते हैं तो कर सकते हैं। या इंटरनेट इंटरनेट से आप सभी लोग सिलेबस डाउनलोड कर लीजिए वेबसाइट से, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट से, और वहाँ से डाउनलोड करने के बाद टॉपिक को यूट्यूब पे सर्च करिए, तब तक पढ़ते रहिए। जब आपकी क्लास स्टार्ट होगी वेबसाइट पे भी दिखने लगेगी और हम लोग भी वीडियो के माध्यम से बता देंगे। तो ये वीडियो थी इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेज के ऑनलाइन क्लास से। बेसिकली हम लोग यहाँ पे सीएमपी कॉलेज को कवर किए हैं। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। कोई डाउट होगा तो कमेंट करिएगा, डिस्क्रिप्शन में सारे डिटेल है। तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।